ये health insurance सीरीज़ का हमारा दूसरा वीडियो है और अगर आप ये समझना चाहते हैं कि health insurance होता क्या है तो इससे पहले आप वीडियो नंबर वन ज़रूर देख लें। तो बात करते हैं कि आपको health insurance लेते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको ज़रूर एक बार देख लेनी चाहिए सो that आप जब अस्पताल में भर्ती होंगे इमरजेंसी में या कभी ज़रूरत पड़ेगी तो आपको आपकी पॉकेट पे भार ना पड़े। इससे बचने के लिए आपको इन पॉइंट्स को समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है। सबसे पहला होता है, आप जब भी insurance policy खरीद रहे हैं तो ये ज़रूर देख लें कि उस insurance company का क्लेम प्रोसेसिंग का रेट क्या है। बहुत ज़्यादा समय तो नहीं लगाता है, बहुत ज़्यादा डिनाइल रेट्स तो नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। क्योंकि जब आप अस्पताल में भर्ती होते हैं उस समय अगर आपको क्लेम नहीं मिलता है तो आपके लिए एक बड़ी चिंता और आपके परिवार के लिए बड़ी चिंता की दिक्कत वाली बात हो जाती है। तो ऐसी insurance company चूज़ करें जिसका कस्टमर केयर support बहुत अच्छा हो और जिसका क्लेम प्रोसेसिंग, cashless प्रोसेसिंग का जो प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा फास्ट हो। दूसरा, हमेशा आप फैमिली Floater पॉलिसी ही चूज़ करें। आप इंडिविजुअल पॉलिसी भी खरीद सकते हैं, आप अकेले हैं तो ज़रूर आपको एक अपने लिए पॉलिसी ले लेनी चाहिए, लेकिन अगर आप परिवार के साथ रहते हैं तो डेफिनेटली आपको सारे परिवार के लिए एक पॉलिसी खरीद लेनी चाहिए। उसका फ़ायदा क्या होता है कि एक ही पॉलिसी में सारे लोग कवर हो जाते हैं। अगर आप इंडिविजुअल इंडिविजुअल प्रीमियम पे करेंगे तो बहुत ज़्यादा होगा, और आप जब एक साथ सारी परिवार के लिए एक प्रीमियम और एक ही पॉलिसी लेते हैं तो आपकी पॉकेट पे भी कम खर्चा पड़ता है। और देखिए, सारे लोग एक साथ तो बीमार कभी होते नहीं हैं, कोई एक फैमिली मेम्बर कभी बीमार होगा तो वो उस पर पूरे का पूरा वहाँ पे भी खर्च हो सकता है, या डिस्ट्रीब्यूटेड उस पर कुछ कम हो जाएगा, जो बचेगा अमाउंट बाकी परिवार के मेम्बरों पे ज़रूरत के हिसाब से खर्च हो सकता है। तो हमेशा फैमिली Floater पॉलिसी पे ही जाएं। तीसरी सबसे बड़ी बात है कि आपको insurance का जो प्रीमियम अमाउंट है, प्रीमियम अमाउंट वो होता है जो आप पे करते हैं insurance कंपनी को, और जो सम इंश्योर्ड है, सम इंश्योर्ड अमाउंट वो होता है जो insurance कंपनी आपको गारंटी देती है, पॉलिसी का अमाउंट होता है कि इतना अमाउंट आपके खर्चे की गारंटी आपको insurance कंपनी देती है। तो इसको बहुत वाइजली सेलेक्ट करें। ऐसा भी प्रीमियम का बड़ा अमाउंट ना ले लें ईयरली कि आपकी पॉकेट पे बहुत भार पड़े, और उतना भी सम इंश्योर्ड कम ना हो कि जब ज़रूरत पड़े तो आपको दिक्कत हो या फिर बाहर से आपको पैसा खर्च करना पड़े। तो एक बैलेंस अप्रोच ज़रूर लेके चलें और उतना ही प्रीमियम रखें जितना आप आसानी से पे कर सकते हैं। हाँ, आपके पॉलिसी में कितने लोग हैं और कितना किसको ज़रूरत हो सकती है, एजेड लोग हैं तो शायद ज़रूर ज़्यादा ज़रूरत पड़ सकती है, तो ये कैलकुलेशन भी आप बना के रखें। ये भी एक बहुत ज़रूरी पॉइंट होता है health insurance policy ख़रीदने के लिए। उसके अलावा आप ये भी ध्यान रखें कि आपके नियर बाय या जो भी अस्पताल हैं या अच्छे अस्पताल हैं वो उस insurance कंपनी के cashless नेटवर्क में है या नहीं है, क्योंकि ऐसा ना हो कि आपने पॉलिसी तो ख़रीद ली बट इमरजेंसी में आप जिस अस्पताल में जाके एडमिट हुए वो आपकी insurance policy के cashless नेटवर्क में नहीं आता है, तो फिर आपको सारा पैसा वहाँ अस्पताल में खुद से पे करना पड़ेगा, फिर आपको insurance कंपनी को रीइंबर्समेंट के लिए भेजना पड़ेगा, जो लंबा प्रोसेस है। हालांकि आ जाता है पैसा बट उसमें आपको डेढ़ दो महीने लगते हैं, आपको क्लेम फॉर्म भरना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो बेटर है कि आप ऐसी पॉलिसी, ऐसी insurance policy लें कि उसके Network Hospitals का जाल बड़ा हो और आपके नज़दीक भी कोई ऐसा अस्पताल हो जिसमें आप cashless के लिए जा सकते हो।
नेक्स्ट आता है maternity benefits. Maternity benefits means जो प्रेगनेंसी या डिलीवरी वाले जो बेनिफिट्स हैं, क्या वो कवर होते हैं। हालांकि बहुत सारी insurance company individual policy में, रिटेल पॉलिसी में कवरेज नहीं देती है। अब बहुत सारे प्लेयर्स आ गए हैं जो आपको मैटरनिटी मैटरनिटी बेनिफिट भी देते हैं। तो अगर आप शादी का प्लान कर रहे हैं, बच्चा प्लान कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको वो पॉलिसी चूज़ करनी चाहिए जिसमें मैटरनिटी बेनिफिट्स मिलते हो। हालांकि वहाँ पे शायद एक या दो साल का कुछ वेटिंग पीरियड होता है, बट वो आपके लिए अच्छा है। हालांकि सारी insurance companies pre and post hospitalization coverage देती हैं, बट फिर भी आपको अपने पॉलिसी में चेक कर लेना चाहिए कि आपका वो Pre and Post Hospitalization का कवरेज आपको दे रहा है या नहीं दे रहा है। प्री हॉस्पिटलाइजेशन और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन का मतलब ये होता है कि जब आप अस्पताल में भर्ती होते हैं और आपका इलाज होता है और आपको क्लेम insurance से मिल जाता है या cashless मिल जाता है, तो अस्पताल में भर्ती होने से जनरली तीस दिन पहले के और अस्पताल में छुट्टी होने के जनरली साठ दिन बाद तक के जितने भी खर्चे होते हैं, चाहे वो डॉक्टर की फ़ीस हो, चाहे वो आपके इन्वेस्टिगेशन हो, चाहे आपने दवाइयों पे खर्च किया हो, वो सारे insurance कंपनी आपको पे करती है। उसके लिए आपको एक फिर से क्लेम फॉर्म भरना पड़ता है उस अमाउंट के लिए और फिर अपनी insurance कंपनी को भेजना पड़ता है। उसके लिए मैं आपको एक अलग वीडियो बनाऊंगा डिटेल में कि आप रीइंबर्समेंट कैसे लेते हैं, उसको आप रिफ़र कर सकते हैं। आजकल बहुत सारी insurance कंपनीज जब आप insurance policy खरीदते हैं तो आपको ईयरली हेल्थ चेकअप प्लान भी दे देते हैं साथ में। हालांकि उससे बहुत बड़ा असर नहीं पड़ता आपके प्रीमियम पे, लेकिन अगर छोटा सा अमाउंट जाके आपको साल भर का एक हेल्थ चेक मिल जाता है तो वो आपके लिए भी और insurance कंपनी दोनों के लिए फ़ायदेमंद होता है। आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं कोई डिजीज़ तो नहीं आने वाली है और समय रहते सही डिसीजन ले सकते हैं और जो आने वाला ख़तरा है उससे बच सकते हैं। तो ऐसे प्लान चूज़ करें जिसमें ईयरली हेल्थ चेकअप बेनिफिट्स आपको insurance कंपनी देती हो। एक बड़ा पेन पॉइंट होता है हमारे कस्टमर्स के और पेशेंट्स के जहन में कि हमने cashless पॉलिसी ली है, बट फिर भी हम जब अस्पताल में भर्ती होते हैं तो अस्पताल हमसे कुछ पैसा मांग रहा होता है। उसके कुछ रीजंस हैं, तो आप ध्यान से देख लें कि आपकी पॉलिसी में कोई को पे या कैपिंग का क्लोज तो नहीं है। को पे का मतलब होता है कि जो भी अस्पताल का खर्चा होता है उसका एक परसेंट, मतलब पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट insurance कंपनी एक्सपेक्ट करती है कि वो Customer पे करेगा। तो वो अगर कहीं पे लिखा आपकी पॉलिसी में तो वो देख लें, क्योंकि वो आपकी पॉकेट पे भार पड़ेगा जब आप ये cashless hospitalization का प्रोसेस या ये बेनिफिट्स लेने जाएंगे। कैपिंग वो होता है कि किसी पर्टिकुलर डिजीज़ पे एक कैप लगा दिया जाता है। फॉर एग्जांपल, हम एग्जांपल ले लेते हैं कैटरेक्ट सर्जरी, तो हो सकता है insurance कंपनी कहे कि हम कैटरेक्ट सर्जरी पे तीस हज़ार रुपये ही पे करेंगे, उससे ज़्यादा नहीं पे करेंगे। लेकिन अगर आप ऐसे अस्पताल में जाते हैं जहाँ पे आपका पचास हज़ार का खर्चा होता है तो हो सकता है बीस हज़ार आपको देना पड़े, क्योंकि वहाँ पे कैप लगा हुआ है। तो ये चीज़ें भी आपको पॉलिसी में देख लेनी चाहिए, सो that आपको बाद में कोई confusion ना हो या एकदम से कोई झटका ना लगे कि अरे ऐसा क्यों, मुझे क्यों पे करना पड़ रहा है। उसके अलावा जो एक बड़ी गलती करते हैं कस्टमर्स, प्री एग्जिस्टिंग डिजीज़ को डिस्क्लोज ना करना। हालांकि मैक्सिमम पॉलिसीज़ में एक वेटिंग पीरियड होता है कि इतने दिनों के बाद आपकी ये प्री एग्जिस्टिंग डिजीज़ कवर हो जाती है। तो बेटर है कि आप सही इन्फॉर्मेशन दें insurance कंपनी को, क्योंकि अगर आपके डॉक्टर ने वो इन्फॉर्मेशन आपकी फाइल में लिख दी और insurance कंपनी को चली गई तो आपको उस बीमारी के लिए भी पैसा नहीं मिलेगा जो एक्चुअल में आपको हुई है।
सिर्फ इसलिए कि आपने कुछ इन्फॉर्मेशन छुपाई थी या पास्ट में अगर आपकी कोई बीमारी थी वो आपने डिस्क्लोज नहीं की थी, तो ट्रांसपेरेंट रहें, उसमें ज़्यादा फ़ायदा है। ये बीमारी आप कुछ वेटिंग पीरियड के बाद कवर हो ही जाएगी, मगर आप देख लें कि वो कवरेज है आपकी पॉलिसी में या नहीं है। बेटर होगा कि आप उस तरह की पॉलिसी चूज़ करें जिनमें प्री एग्जिस्टिंग डिजीज़ कवर हो जाते हैं कुछ टाइम पीरियड के बाद, एक साल, दो साल, चार, पाँच साल के बाद। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और जो सबसे बड़ा पॉइंट है जिस पे जनरली अक्सर अस्पताल में मरीज़ और अस्पताल के स्टाफ के भी झगड़े हो रहे होते हैं, वो होता है नॉन मेडिकल एक्सपेंसेस या नॉन पेबल आइटम्स। Customer कहता है कि मेरे पास तो cashless पॉलिसी है, अस्पताल कहता है कि नहीं ये अमाउंट आपकी इंश्योरेंस कंपनी ने पे नहीं किया तो आपको देना पड़ेगा। और ये फैक्ट है कि बहुत सारे ऐसे कंज्यूमेबल्स होते हैं, डिस्पोजेबल आइटम्स होते हैं जिनको इंश्योरेंस कंपनी इस पर आईआरडीए गाइडलाइंस पे नहीं करती है, उसमें अस्पताल का कोई कोर्स कसूर नहीं है। अस्पताल से इंश्योरेंस कंपनी खुद कहती है कि आपको ये जो अमाउंट है वो पेशेंट से लेना है, बट ये भी पॉलिसी टू पॉलिसी वेरी कर सकता है। अगर आपकी पॉलिसी में ऐसा कोई क्लॉज है कि नहीं आपको नॉन पेबल्स भी नहीं पे करने हैं तो डेफिनेटली आपको कुछ नहीं पे करना है। तो आप ऐसी पॉलिसीज़ भी देख सकते हैं जहाँ पे आपके ऊपर नॉन पेबल पे करने का कोई भार ना हो। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो इसलिए आप इन पॉइंट्स को अगर आप ध्यान में रखेंगे और अगर पॉलिसी खरीदेंगे तो आपको कोई बड़ा नी जर्क नहीं लगेगा, कोई झटका नहीं लगेगा जब आप अस्पताल में cashless हॉस्पिटलाइजेशन के लिए एडमिट होंगे या आपका कोई फैमिली मेम्बर ज़रूरत के समय अस्पताल में भर्ती होगा। तो इनको एक बार ज़रूर ध्यान से दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें सो that उनको फ़ायदा मिले। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें सो that इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको समय पर मिलते रहें। Thank you.